Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज जो आपके लिए लाई हूँ वो है आपके फर्स्ट टर्म एग्जामिनेशन से प्रिपेयर एक टेस्ट पेपर। मतलब आपको प्रिपेयर करना है, इस टेस्ट पेपर को ध्यान से पढ़ना है ताकि आप थोड़ा सा रिवाइज आप सारे चैप्टर्स को कर सको। हम सभी चैप्टर वाइज एमसीक्यूज आपको करा चुके हैं, इसलिए अब आपको थोड़ा प्रिपरेशन तो हो चुका होगा। अब एक टेस्ट पेपर भी सॉल्व कर लेते हैं तो जितनी प्रैक्टिस होती रहे उतना अच्छा रहता है। तो यहाँ पर जो हम आपको लिए आज जो टेस्ट पेपर लेकर आए हैं ये हमारी Kshitij बुक से है, यानी कि ये हमारा क्लास 10th का हिंदी का जो है Course A, Course A है, उसकी Kshitij की बुक है भाग 2 के जो 4 चैप्टर हमारे आ रहे हैं, यानी कि जो हमारे इस बार फर्स्ट टर्म एग्जामिनेशन में आ रहे हैं उनको हम यहाँ पर लेकर आए हैं। तो इस टेस्ट पेपर में हम उनको देखेंगे। हमारा गद्य खंड और काव्य खंड दोनों ही इसके अंतर्गत आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो पहला जो प्रश्न हमारे पास आ रहा है वो हमारा पहला चैप्टर है सूरदास जी के पद। गोपियां किससे गुहार लगाना चाहती हैं? अब ये क्या हुआ था भाई, श्री कृष्ण गोपियों को छोड़कर चले गए थे, बहुत व्यथित थी। उद्धव आए थे योग का संदेश लेकर, मगर वो उद्धव से बात नहीं करना चाहती थी। वो किससे बात करना चाह रही थी? गुहार लगाना मतलब अपनी तकलीफ किसको बताना चाह रही थी वो? राम से, प्रभु से, उद्धव से या कृष्ण से? वो बताना किससे चाह रही थी? कृष्ण से। अपने दिल की गुहार किससे लगाना चाहती थी? श्री कृष्ण से वो बताना चाहती थी, वो किसी और को नहीं बताना चाहती थी। अब है हमारे पास question number 2। Question number 2 हमारे पास में क्या है? उद्धव की योग संबंधी बातें गोपियों को कैसी लगती थी? अब उन्होंने क्या भाई, श्री कृष्ण वापस नहीं आ सकते थे तो उन्होंने बोला अगर वो प्रेम में तड़पती रहेंगी तो उन्हीं को तकलीफ होगी, तो उद्धव के जरिए योग का संदेश भेजा था कि भाई अपना ध्यान आप योग में लगाइए। अब वो जो योग का संदेश भेजा था वो गोपियों को किस तरीके से लग रहा था? खरबूजे के समान मधुर लग रहा था, शहद के समान मीठा लग रहा था, कड़वी ककड़ी के समान लग रहा था, हारिल पक्षी के समान चंचल लग रहा था। तो कैसा उसमें बताया गया है? उनको कड़वी ककड़ी के समान लग रहा था। जो ककड़ी जैसे एकदम से हम मीठी, बड़ा अच्छा टेस्ट हमारे मुंह में चल रहा हो भाई, खीरे का हम बड़ा अच्छा टेस्ट खा रहे हो, एकदम से हमारे मुंह में खीरे का कड़वा वाला पोर्शन आ जाए तो क्या होगा, एकदम बेस्वाद हो जाता है ना। तो उसी तरीके से गोपियां क्या थी, एकदम श्री कृष्ण के मधुर प्यार में डूबी हुई थी और एकदम से वो जो योग संदेश आया उनके मुंह में जैसे कड़वा टेस्ट आता है उस तरीके से उनको लगा। तो उन्होंने क्या सिमिलर किया योग संदेश को, कड़वी ककड़ी के समान सिमिलर किया।
अब है question number three. Question number three है, गोपियों ने योग रूपी व्याधि व्याधि किसे देने की सलाह दी है? व्याधि, आप रोग बोल लीजिए, कोई रुकावट बोल लीजिए, तो ये किसको देने के लिए बात उन्होंने करी थी कि आप जाकर उनको दीजिए। उद्धव से बोल रही थी, किससे बोल रही थी? जो बीमार हो उनको दे दीजिए जाके, जो ईश्वर भक्त हो उनको ये योग संदेश दे दीजिए, जो कृष्ण को ही भगवान माने उनको दे दीजिए, जिसका मन चक्री के समान चंचल हो। तो उन्होंने क्या बोला था? जिनका मन चक्री के समान चंचल हो। हमारा मन तो एक जगह टिक गया श्री कृष्ण पे, वो वहां से नहीं हट सकता। अब जिनका मन हमेशा पल पल बदलता रहता है, आप उन लोगों को जाकर योग का संदेश दीजिए जिनका मन चक्री के समान चंचल हो। क्वेश्चन नंबर है फोर, गोपियों के अनुसार सच्चा राजधर्म क्या है? उनके अनुसार भाई उन्होंने बोला था कि जो है अब राजनीति सीख गए हैं श्री कृष्ण, जो है वो मथुरा जाकर क्या हो गए हैं, राजनीति उन्होंने पढ़ ली है। अब वो राजा का राजधर्म क्या होता है ये चीज उन्होंने अपनी बातों में बताई थी। तो राजधर्म क्या है? प्रजा का पालन करना, प्रजा के सुखों का ध्यान रखना, प्रजा को बिल्कुल ना सताना या उपर्युक्त सभी। तो गोपियों ने ये सभी बातें बताई थी। क्या उपर्युक्त सभी सही है यहाँ पर? क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, गोपियों ने उद्धव को बड़भागी क्यों कहा है? बड़भागी क्यों चीज उन्होंने ये शब्द का इस्तेमाल उनके लिए किया था? ऐसा कहकर गोपियों ने उद्धव पर व्यंग किया है, मतलब आप बड़े भाग्यशाली हैं। अब भाग्यशाली उन्होंने शब्द क्यों इस्तेमाल किया था कि भाई आप श्री कृष्ण के पास रहकर भी उनके प्यार को नहीं छू पाए, मतलब आप उस प्रेम की पीड़ा को नहीं जानते, इसलिए आप भाग्यशाली हैं। और हम श्री कृष्ण के साथ रहे, हमारे अंदर इतना प्यार आ गया कि उस प्यार में आज हम तड़प रहे हैं। तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया था, उद्धव पर व्यंग कसा था कि आप उनके प्यार में बिल्कुल भी पड़ नहीं पाए। तो पड़भागी मतलब भाग्यशाली उन्होंने बोला था, क्योंकि उद्धव बहुत ही भाग्यवान है इसलिए बोला था। उद्धव बहुत ज्ञानी थे और गोपियां उनके ज्ञान का लोहा मानती थी, इसलिए ये बात बोली थी। वे कृष्ण के सखा थे इसलिए उनको बड़भागी कहा। तो यहां पर क्यों बोला, ऐसा कहकर गोपियों ने उद्धव पर व्यंग किया है, एक तंज कसा है मीठे तौर पर बोलकर उन्होंने कि आप बहुत ही भाग्यशाली हैं। क्वेश्चन नंबर है सिक्स। सिक्स में क्या दिया है, कमल के पत्ते की कौन सी विशेषता कवि ने बताई है? तो सूरदास जी ने कमल के पत्ते की क्या विशेषता यहां पर बताई थी, क्या बताई थी? कमल का पत्ता सुंदर होता है। पहला और दूसरा उत्तर सही है, मतलब पहला और दूसरा सही है। फिर वह कमल का पत्ता पानी में डूबा रहता है और उस पर कोई दाग नहीं लगता है। इनमें से कोई भी सही नहीं है। तो सही क्या है हमारा, कमल का पत्ता पानी में डूबा रहता है और उसमें कोई भी दाग नहीं लगता है, ये उन्होंने खासियत बताई थी।
क्वेश्चन नंबर है सेवन। सेवन क्या है? भोली भाली गोपियों और चींटियों में क्या समानता बताई गई है? चींटियां और गोपियों में एक समानता बताई गई है, वो क्या है? जिस तरह चींटियां गुड़ से चिपक कर मुक्त नहीं हो पाती, उसी तरह से श्री कृष्ण के प्रेम में गोपियां भी उनसे अलग नहीं हो सकती हैं। यानी कि चींटियां क्या है, वो गुड़ से बहुत प्यार करती हैं, मीठा उनको पसंद होता है, तो वो गुड़ में जाती हैं, चिपक जाती हैं और उसको खाते खाते ही उसी में मर जाती हैं, क्योंकि उसकी चिप चिपक से वो दूर नहीं हो पाती और खाते खाते उसी में चिपक कर मर जाती। और गोपियों ने भी यही चीज बताया कि हमें जो है श्री कृष्ण का प्यार इतना प्यारा है कि अब हम उनसे चिपक चुके हैं, अब हमें मृत्यु भी आ जाए मगर हम उनसे दूर नहीं हो सकते। फिर दूसरा, जिस तरह चींटियों को गुड़ बहुत पसंद है वैसे गोपियों को मिठाइयां प्रिय हैं। मतलब दूसरा क्या, चींटियों को मीठा गुड़ पसंद है और गोपियों को भी मिठाइयां यानी मीठा पसंद है। दोनों उत्तर सही है ऊपर के, कोई भी उत्तर सही नहीं है। तो सही क्या है यहाँ पर? पहला वाला, जिस तरह चींटियां जो है गुड़ में, गुड़ की मिठास से प्रभावित होकर उससे चिपक कर अपने प्राण देती थी, उसी तरीके से गोपियां भी श्री कृष्ण के प्यार में पड़ गई हैं, अब उससे अलग नहीं हो सकती हैं। क्वेश्चन नंबर एट, एट में क्या है? गोपियों को ऐसा क्यों लगा कि श्री कृष्ण जी राजनीति में पारंगत हो गए? उन्हें ये प्रभा, ये भाव क्यों आया, क्या कारण है? आने की बात कहकर स्वयं ना आना, उन्होंने आने की बात कही मगर वो स्वयं नहीं आए और उद्धव को भेज दिया, इसलिए मथुरा के राजा बन गए, इसलिए प्रजा का पालन कर रहे हैं इसलिए, या उनको भूल गए हैं। तो कारण क्या है? उन्होंने आने की बात करी थी, जब वो यहाँ से जा रहे थे मथुरा तो उन्होंने बोला था हम आएंगे, आने की बात कही थी, लेकिन वहां जाकर वो भूल गए और अपनी जगह उद्धव को भेज दिया, इसलिए उन्होंने बोला है कि राजनीति पढ़ आए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, प्रीति नदी में ना बोरियो का अर्थ क्या है? प्रीति नदी में ना बोरियो, इसका मतलब क्या होता है? प्रीति नदी यमुना नदी को कहा गया है। प्रेम रूपी नदी में कभी पैर नहीं डुबोया, अर्थात जिसने कभी प्रेम नहीं किया। तीसरा, नदी में नहाने की बात हो रही है। ऊपर दिए गए विकल्पों में कोई भी सही नहीं है। तो सही क्या है आपका? ये सेकेंड वाला, यानी कि खा। प्रेम, प्रीति नदी मतलब प्रेम की नदी में पैर नहीं डुबोया, अर्थात कभी प्रेम किया ही नहीं जिसने। तो यहां पर किसके लिए ये चीज बात बोली गई थी? ये उद्धव के लिए बोली गई थी कि आपने प्रेम, क्या कहते हैं उसमें नहाने की बात तो दूर, आपने उसमें पैर तक नहीं डाले प्रेम की नदी में। तो यहां प्रेम की नदी से तात्पर्य था क्या? श्री कृष्ण के प्रेम से। अब है question number ten. Question number ten में क्या दिया है? गोपियों का धैर्य क्यों टूटने लगा है? अब इस समय आके उनका धैर्य क्यों टूट रहा है, क्यों इतना वो विचलित हो रही हैं और उद्धव को इतनी बातें वो सुना रही हैं, क्या कारण है? उन्हें विश्वास था कि श्री कृष्ण से मिलने जरूर आएंगे, लेकिन श्री कृष्ण नहीं आए। उन्हें ये विश्वास था कि श्री कृष्ण गए हैं, उनसे मिलने जरूर आएंगे, लेकिन वो नहीं आए। इसलिए श्री कृष्ण उद्धव को योग साधना सीखने के लिए गोपियों के पास भेजा। उन्होंने योग साधना भेजने के लिए युद्धों को भेज दिया। अब उन्हें तो प्यार चाहिए, वो योग से क्या मतलब। दोनों विकल्प सही है, का और खा दोनों गलत हैं। तो सही क्या है यहाँ पर? ऊपर के दोनों ही विकल्प सही हैं। एक, एक तो उनके आने का इंतजार था, वो नहीं आए, उद्धव को भेज दिया, और उद्धव को भेजा भी तो योग संदेश लेकर, प्रेम का संदेश लेकर भेजते तो समझ में भी आता, मगर उन्होंने क्या किया, योग संदेश लेकर भेज दिया। अब है क्वेश्चन नंबर इलेवन। इलेवन में क्या दिया है? गोपियों ने योग को कैसी व्याधि बताया है? योग को व्याधि यानी कि कैसी कैसी तकलीफ उन्होंने बताई है। सुखद, जिसको ना देखा ना सुना, दुखद या अप्रिय। तो उन्होंने योग को कैसी व्याधि बताया है? जिसको ना उन्होंने कभी देखा है और ना ही कभी सुना है, ऐसी व्याधि उन्होंने बताई है। किसको? योग को। क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। ट्वेल्व में क्या दिया गया है? भ्रमर गीत कहां से प्रारंभ होता है? अब हमको सभी को ये पता है कि ये जो दो पद लिए गए हैं ये भ्रमर गीत से लिए गए हैं, सूरसागर के भ्रमर गीत से लिए गए हैं। तो अब ये भ्रमर गीत प्रारंभ कहां से हुआ? गुलाब के देखने से, जैसे ही गोपियों ने गुलाब को देखा तो भ्रमर गीत शुरू हो गया। भौरे के आने से, उद्धव के आने से या श्री कृष्ण के जाने से। तो भ्रमर गीत कहां से? जब उद्धव आ जाते हैं और गोपियों से बात करते हैं उसी समय एक भौरा आ जाता है। तो वो जैसे ही भौरा आता है तो वो उद्धव से सीधे बात नहीं करती, वो भौरव भौरे को तंज करके उद्धव को बात कर रही होती है, क्योंकि भाई उद्धव इतने बड़े हैं, उनको डायरेक्ट तो कुछ नहीं कह सकते। तो वो इनडायरेक्टली किससे, भौरव से बात करते हुए उद्धव को के ऊपर व्यंग करती हैं। तो यहीं से जहां भौरे से वो बात करना शुरू करती है, भौरव के आने से, वहीं से शुरू हो जाता है भ्रमर गीत का प्रारंभ हो जाता है। क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। थर्टीन में क्या है? परशुराम के अनुसार लक्ष्मण इनमें से क्या है? अब यहाँ क्वेश्चन नंबर थर्टीन से हमारा सेकेंड Chapter राम लक्ष्मण परशुराम संवाद शुरू हो रहा है, तो उसके क्वेश्चंस को हम देखते हैं। तो क्या दिया? परशुराम के अनुसार लक्ष्मण इनमें से क्या है? क्या चीज है लक्ष्मण? मूर्ख, कुबुद्धि, कुटिल या उपर्युक्त तीनों। तो पूरे पदों में आप देखेंगे लक्ष्मण जी को ये सभी चीजें परशुराम ने जी ने बोली है। मूर्ख भी बोला है, कुबुद्धि भी बोला है और कुटिल भी बोला है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, उपर्युक्त सभी पे निशान लगाएंगे कि ये सभी कुछ उन्होंने बोला है। क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। फोर्टीन में क्या दिया गया है? शूरवीर को अपनी शूरता डैश प्रदर्शित करनी चाहिए। शूरवीर को अपनी शूरता कहां प्रदर्शित करनी चाहिए? स्वयंवर के समय, अपने को औरों से बड़ा बताने के लिए, मैं औरों मैं तो सबसे बड़ा हूं, उस समय बता बताते समय, युद्ध की भूमि में या राजभवन में। तो लक्ष्मण जी ने ये चीज बोली थी, अगर आप अपने आप को शूरवीर समझते हैं तो आपको अपनी ये शूरवीरता कहाँ दिखानी चाहिए? युद्ध की भूमि में। जबकि वो युद्ध की भूमि में नहीं थे, वो तो स्वयं स्वयंवर के स्थल पे थे, इसलिए लक्ष्मण जी ने ये चीज बोली थी। तो क्या है, शूरवीर को अपनी शूरता युद्ध भूमि में प्रदर्शित करनी चाहिए। मतलब आप अगर बड़े बहुत ही बड़े योद्धा हैं तो आप कहाँ पर जो है जहां लड़ाई का स्थल है वहां पर अपनी योग्यता प्रदर्शित करिए। क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन। फिफ्टीन में क्या है? लक्ष्मण के शब्द परशुराम के लिए डैश थे। लक्ष्मण के शब्द परशुराम जी के लिए कैसे थे, कैसे लग रहे थे? क्रोध रूपी आग में जल के समान, यानी कि जो क्रोध की आग थी उसमें जल डाल रहे थे, मतलब उनकी क्रोध की आग को ठंडा कर रहे थे, मगर ऐसा तो नहीं था। शीतलता प्रदान कर रहे थे, बिल्कुल भी शीतलता नहीं, वो तो और बल्कि जबकि भड़कते चले जा रहे थे। लक्ष्मण जैसे जैसे बोल रहे थे परशुराम जी का गुस्सा बढ़ता चला जा रहा था। जले पर नमक छिड़कने, अब उनको कहीं चोट लगी थी और उस पर और ज्यादा तकलीफ दे रहे थे। ऐसा क्रोध रूपी अग्नि में घी की आहुति के समान, तो उनको कैसा लग रहा था? ये लक्ष्मण के शब्द परशुराम के लिए क्रोध रूपी अग्नि में घी की आहुति थी। एक तो परशुराम जी ऐसे ही गुस्सा थे इतने इतना ज्यादा, क्योंकि भाई उनके आराध्य शिव का धनुष टूट गया था। अब उस पे लक्ष्मण जी बात कहे जा रहे हैं, कहे जा रहे हैं और उनकी क्रोध की अग्नि बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, ऐसी ऐसी बात उन्होंने बोली थी। तो यहाँ पर क्या है, लक्ष्मण के शब्द परशुराम के लिए क्रोध रूपी अग्नि में घी की आहुति के समान थे। क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन, राम के वचन परशुराम के लिए कैसे थे? राम जी जब बोल रहे थे तो वो परशुराम जी को कैसे लग रहे थे? जल के समान शीतल, शहद के समान मीठे, नीम के समान कड़वे, ककड़ी के समान। तो कैसे लग रहे थे उनको? जल के समान शीतल। राम के वचन कैसे लग रहे थे? जल के समान शीतल प्रतीत हो रहे थे। तो अब हमारे पास question number seventeen. Question number seventeen में क्या है? राम लक्ष्मण परशुराम संवाद में किस रस की प्रमुखता है? ये पूरा पार्ट जब हम पढ़ रहे हैं तो इसमें कौन सा रस निकल के सबसे ज्यादा आ रहा है? रस जैसे कि हम लोग पढ़ चुके हैं कि पढ़ने के बाद हमें जो आनंद की अनुभूति होती है, यानी जो हमें महसूस हो रहा है आनंद, वो क्या है, किससे रिलेटेड है? तो वो हास्य रस है, मतलब हमें पढ़ के हंसी आ रही है। करुण रस है, मतलब हमें बहुत ही ज्यादा शोक हो रहा है, तकलीफ हो रही है। शांत रस है, मतलब शांत रस किससे होता है? वो ईश्वर से रिलेटेड होता है। वीर रस है। अब यहाँ पर अगर हम वीर मतलब जहाँ पे लड़ाई झगड़ा मार काट जैसी बातें हों इस तरीके से, तो अब यहाँ पर अगर हम देखें तो परशुराम जी युद्ध के लिए ललकार रहे हैं, लक्ष्मण जी भी कह रहे हैं, तो क्या हो रहा है यहाँ पर? वीर रस की। इस पूरे ही पाठ में हम देख रहे हैं कि वीर रस की प्रधानता है, क्योंकि यहाँ पर युद्ध जैसी बातें हो रही हैं, फरसे को दिखा रहे हैं वो, हम आपसे नहीं डरते, ठीक है ना, ये सब चीजें बात हो रही हैं। तो यहाँ पर पूरा टोटल कितना वीर रस का की प्रधानता है। अब है question number eighteen. Question number eighteen है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद में किस घटना के कारण विवाद हो रहा है? ये जो सारा वाद विवाद चल रहा है इसमें कौन सी घटना घटित हुई थी जिसके कारण ये इतना बड़ा विवाद खड़ा हो गया? क्या हुआ था? अपनी अपनी वीरता प्रदर्शन को लेकर यह विवाद खड़ा हुआ। शिव जी के धनुष के टूटने के कारण, शिव जी का धनुष टूटा इसलिए यह विवाद खड़ा हुआ। लक्ष्मण की उद्दंडता के कारण, यानी कि लक्ष्मण जी बहुत ही ज्यादा उद्दंडता यानी शरारत कर रहे थे, इस कारण हुआ।
परशुराम के बड़बोलेपन के कारण हुआ, मतलब परशुराम जी बहुत ज्यादा बड़ी बड़ी बातें छोड़ते हैं इसलिए हुआ। तो सही कारण क्या था? शिव जी का धनुष टूटा, इस कारण ये सारा विवाद शुरू हुआ। क्यों भाई? लक्ष्मण क्या कहते हैं उसकी स्वयंवर की क्या था, आपको प्रत्यंचा चढ़ानी थी। राम जी ने धनुष को छुआ और जैसे ही प्रत्यंचा चढ़ाने लगे धनुष टूट गया। हम्म अब वो जो धनुष टूटा वो शिव जी का था और शिव जी के जो हैं बहुत ही बड़े भक्त परशुराम जी, अब जैसे ही टूटने की उनको आवाज आती है वो हाँ जाते हैं, गुस्सा करने लगते हैं, क्यों किसने धनुष टूटा, क्या हुआ? तो इसी को लेकर ये सारा वाद विवाद खड़ा हो गया था। क्वेश्चन नंबर है 19। 19 में क्या है? शिव जी के धनुष तोड़ने वाले की तुलना परशुराम अपने किस शत्रु से करते हैं? वो किससे बोलते हैं कि जैसा मेरा वो शत्रु था उसी तरीके से जिसने धनुष तोड़ा है वो भी मेरा शत्रु है। तो सब परशुराम जी का सबसे सबसे बड़ा शत्रु कौन था? सहस्त्रबाहु, घटोत्कच, दुर्वासा ऋषि या कर्ण? तो जो सबसे बड़े शत्रु था वो था सहस्त्रबाहु, जिसकी हजारों बाहें थी, इसीलिए उसको क्या बोला गया था? सहस्त्रबाहु। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी। ट्वेंटी में क्या दिया है? रघुकुल के लोग किन किन पर दया करते हैं? रघुकुल यानी कि जिस कुल के राम जी हैं, लक्ष्मण जी हैं, उस कुल के लोग किन लोगों पर दया करते हैं? गरीबों पर, महिलाओं पर, ब्राह्मणों पर, या देवता ब्राह्मण ईश्वर के भक्त व गाय पर? तो सही क्या था? देवता ब्राह्मण ईश्वर और गाय ए पर जो है ईश्वर के भक्त पर जो है रघुकुल के लोग हमेशा दया करते हैं, कभी भी हाथ नहीं उठाते हैं। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन में क्या दिया है? राम ने जिस धनुष को तोड़ा वह किसका था? जो धनुष टूटा किसका था? लक्ष्मण का, परशुराम का, राजा जनक का, या तीनों लोकों के स्वामी शिव का? तो वो किसका था? शिव जी का धनुष था। तीनों लोकों के स्वामी शिव जी का धनुष वो था। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू में क्या है? भृगुकुल केतु किसे कहा गया है? भृगुकुल केतु कौन है, किसके लिए कहा गया है? श्री राम के लिए, लक्ष्मण के लिए, विश्वामित्र के लिए, परशुराम जी के लिए। तो यहाँ पर किसके लिए बोला गया? परशुराम। भृगुकुल, भृगुवंश के जो थे वो थे हमारे परशुराम जी। तो उस कुल का जो पताका, जो झंडा होता है वो हमेशा अपने साथ लेकर चलते थे। तो क्या हुआ? भृगुकुल केतु यानी कि भृगुकुल के केतु यानी उसके झंडे को धारण करने वाले, तो यहाँ पर इसलिए उनको भृगुकुल केतु भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री में क्या है? लक्ष्मण परशुराम में संघर्ष क्यों नहीं करना चाहते थे? लक्ष्मण परशुराम से संघर्ष क्यों नहीं करना चाहते थे? परशुराम बड़े थे इसलिए, लक्ष्मण डरता था इसलिए, परशुराम बीमार थे इसलिए, या परशुराम ब्राह्मण थे इसलिए। तो क्या कारण था? ईश्वर भक्त, क्या बताया था? रघुकुल के लोग कभी भी किस पर, ईश्वर भक्त अर्थात ब्राह्मण पर कभी भी हाथ नहीं करते। तो यहाँ पर क्या था? परशुराम ब्राह्मण थे इसलिए लक्ष्मण उनसे संघर्ष नहीं करना चाहते थे।
क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर में क्या है? तुलसीदास ने भृगुकुल के ध्वज किसे कहा है? तुलसीदास ने भृगुकुल का ध्वज किसे बोला है? भाई जिन्होंने भृगुकुल का जो है ध्वज धारण कर रखा है, अर्थात परशुराम को, परशुराम जी को उन्होंने भृगुकुल केतु कहा यानी ध्वज कहा है। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव क्या है? अब यहां से हमारा गद्य खंड का चैप्टर शुरू होता है, चैप्टर नंबर टेन। कौन सा है हमारा? नेताजी का चश्मा। नेताजी का चश्मा, इसमें क्या दिया है? हालदार साहब के चेहरे पर कौतुक भरी मुस्कान क्यों फैल गई? हालदार साहब क्यों उनके चेहरे पर मुस्कान फैली थी? नेताजी की मूर्ति को देखकर, पान वाले को देखकर, नेताजी के नेताजी के चेहरे पर काले फ्रेम के सचमुच के चश्मे को देखकर, या उपर्युक्त सभी कथन सत्य है। तो उनके कौतुक भरी यानी जिज्ञासा भरी जो हंसी फैली थी उसका कारण था कि उन्होंने नेताजी की पत्थर की मूर्ति पर असली चौकोर फ्रेम वाला काला चश्मा देखा था। कारण क्या था भाई? उस पर सचमुच का चश्मा लगा था और नेताजी हमेशा कैसे पतला फ्रेम वाला गोल चश्मा लगाते हैं ना, वैसा लगाते थे, तो उस उस चश्मे को देखकर उनके चेहरे पर कौतुक भरी हंसी फैल गई थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, कैप्टन चश्मे वाले चश्मे वाला अपने गिने चुने फ्रेमों में से एक फ्रेम नेताजी की मूर्ति को क्यों पहनाता था? जो कैप्टन चश्मा वाला था वो अपनी अपने जो वो चश्मा बेचता था तो वो क्यों मूर्ति पर चश्मा पहना देता था? क्या कारण था इसका? कैप्टन को नेताजी की बिना चश्मे वाली मूर्ति आहत करती थी, क्योंकि उसमें भाई जो मूर्तिकार है वो चश्मा लगाना भूल गया था, तो बिना चश्मे की नेताजी की मूर्ति अच्छी नहीं लगती थी उसको, इसलिए वो पहनाता था। उसको लगता था कि यह देश के भक्तों का अनादर है, उसे लगता था कि बिना चश्मे की मूर्ति यानी कि यह देशभक्त का अनादर है, इसलिए पहनाता था। वह नेताजी को असली रूप में देखना चाहता था, नेताजी का असली रूप मतलब चश्मे के साथ, इसलिए वो पहनाता था। तो यहाँ पर क्या होगा, उपर्युक्त सभी कथन सत्य है, ये सभी कारण है कि उनको मूर्ति को चश्मा पहना दिया करता था। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी सेवन। ट्वेंटी सेवन में क्या है, हालदार साहब को पान वाले की क्या बात अच्छी नहीं लगी? हालदार साहब को पान वाले की क्या बात अच्छी नहीं लगी? नेताजी का मजाक उड़ाना, चश्मे वाले कैप्टन को पागल कहना, ठीक है कि चश्मा वाला जो चश्मे वाले कैप्टन को जो है पान वाला पागल कहता है, तोंद हिलाकर हंसना या बिना वजह बोलना। तो जो सबसे ज्यादा आहत करता है क्या था, जब चश्मे वाले कैप्टन को पान वाला पागल बोल देता है, ये बात हालदार साहब को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट में क्या है, कैप्टन क्या कार्य करता था? कैप्टन जो चश्मा पहना रहा था वो क्या काम करता था? वह फेरी लगाकर चश्मे बेचता था, वह फौजियों को ट्रेनिंग देता था, वह एक विद्यालय में शिक्षक था, वह खेती का कार्य करता था। तो कैप्टन क्या करता था, फेरी लगा के चश्मा, फेरी मतलब वो इधर उधर इधर उधर टहल टहल के सब जगह चश्मा बेचता था, मतलब एक जगह नहीं खड़ा होता था, जगह जगह घूमता रहता था।
क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन में क्या है? हालदार साहब क्या सुनकर मायूस हो गए? उन्होंने क्या चीज सुनी ऐसा कि उनको बहुत ही ज्यादा मायूसी हुई? नेताजी का चश्मा विहीन मूर्ति की बात सुनकर, कैप्टन की मृत्यु का समाचार सुनकर, लोगों में देशभक्ति की भावना की कमी देखकर, का और खा कथन सत्य है। तो सही बात क्या थी? कैप्टन की मृत्यु की जो समाचार जब सुनते हैं कि कैप्टन मर गया, तो ये बात जब उन्हें सुन, पता चलती है तो वो बहुत ज़्यादा मायूस हो जाते हैं कि एक देशभक्त मर गया, तो बहुत ही अच्छा व्यक्ति था ये सुनकर। अब उसे उन्हें लगता है कि भाई कैप्टन मूर्ति को चश्मा कौन पहनाएगा, ये चीज़ उनको बहुत अखरती है और वो बहुत मायूस हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर है थर्टी। थर्टी में क्या दिया है? नेताजी का चश्मा पाठ किस महान व्यक्ति के बारे में? ये जो पाठ हमने पढ़ा ये किस व्यक्ति के बारे में लिखा गया है? पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक या सुभाष चंद्र बोस? तो हम सभी जानते हैं कि ये सुभाष चंद्र जी बोस के ऊपर है, क्योंकि उन्हीं की मूर्ति का जो चश्मा गायब है उसी को लेकर ये पूरा पाठ हमारे सामने रखा गया है। Question number thirty one. Thirty one में क्या है? मूर्ति बनाने का कार्य किसको सौंपा गया था? जो ये मूर्ति बनाई गई नेताजी की, जो बिना चश्मे वाली थी, ये कार्य सौंपा किसको गया था? किसे करना था ये कार्य? एक प्रसिद्ध मूर्तिकार को, कस्बे के हाई स्कूल के ड्राइंग मास्टर को, कस्बे के एक चित्रकार को या स्थानीय बढ़ई मिस्त्री को। तो ये किसे सौंपा गया था? कस्बे के हाई स्कूल के ड्राइंग मास्टर को ये कार्य सौंपा गया था। क्वेश्चन नंबर है थर्टी टू। थर्टी टू में क्या है? बस्ट किसे कहते हैं? नेताजी की जो मूर्ति थी वो एक बस्ट थी। अब वो बस्ट कहलाता किसको है, बोलते किसको, क्या चीज होती है वो? मूर्ति को कहते हैं, पत्थर को कहते हैं, छाती तक की मूर्ति को कहते हैं, आदम कद मूर्ति को कहते हैं। तो बस्ट क्या होता है? छाती तक की मूर्ति, यानी कि सिर्फ यहां तक की मूर्ति, चेहरे से लेके यहां तक की छाती तक की मूर्ति जो कहलाती है उसको बोलते हैं बस्ट। क्वेश्चन नंबर है थर्टी थ्री। थर्टी थ्री है, पान वाला कैसा आदमी था? जो पान वाला था वो व्यक्ति कैसा था? बहुत ही क्रूर आदमी था, काला मोटा और खुशमिजाज था, मरियल सा आदमी था, बहुत चतुर आदमी था। तो जैसा उसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है हमारे चैप्टर में, कैसा दिया गया है? वो काला मोटा और खुशमिजाज था, भाई हंसता रहता, जब हंसता था तो उसकी तोंद हिलती थी और वो बात भी बड़े अच्छे से करता था। तो कैसा बताया गया? काला मोटा और खुशमिजाज व्यक्ति था। क्वेश्चन नंबर है थर्टी फोर। थर्टी फोर में क्या है? नेताजी की मूर्ति पर सरकंडे के चश्मे को देखकर क्या उम्मीद जगती है? जब कैप्टन मर गया तो बहुत मायूस हुए थे, फिर एक उन्होंने वहां पे कस्बे में देखना, मूर्ति की तरफ देखना, वहां जाना भी उन्होंने मना, लेकिन एक दिन अचानक वो देखते हैं कि नेताजी की मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा लगा है। अब जब सरकंडे का चश्मा वो देखते हैं तो उनके मन में एक उम्मीद जागती है। वो उम्मीद क्या थी? ज्ञान की प्राप्ति की उम्मीद कि ज्ञान प्राप्त होगा, नए लोगों में देशभक्ति की उम्मीद, नए लोग मतलब अब जो नई जनरेशन आ रही है उसके अंदर भी देशभक्ति की है, इस चीज की उम्मीद दिख रही थी।
धन दौलत प्राप्त करने की उम्मीद, देश की तरक्की की उम्मीद। तो सही क्या था? नए लोगों में देशभक्ति की उम्मीद, मतलब अब जो नई जनरेशन आ रही है वो देशभक्ति से सराबोर है, इस चीज की उम्मीद जो है हालदार साहब के अंदर जागी थी। क्वेश्चन नंबर है थर्टी फाइव। थर्टी फाइव क्या है? मूर्ति बनाकर पटक देने का क्या भाव है? उन्होंने बोला मूर्ति बना के पटक देने का भाव, इस इसके अंदर भाव क्या, क्या फीलिंग है ये? मूर्ति बनाकर तोड़ देना, मतलब मूर्ति बनाई और तोड़ दिया, मूर्ति बनाना, मूर्ति समय पर बनाना, मूर्ति को फेंक देना। तो क्या था? मूर्ति को समय पर बनाना, ये भाव था मूर्ति बनाकर पटक देने का मतलब। अब है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स में क्या है? अंतिम बार हालदार साहब ने नेताजी की मूर्ति पर कौन सा चश्मा देखा था? आखिरी बार कौन सा चश्मा देखा? सोने का चश्मा, लोहे का चश्मा, प्लास्टिक का चश्मा या सरकंडे का चश्मा? जो आखिरी बार उन्होंने कैसा देखा था? सरकंडे का चश्मा। पतली पतली लकड़ियां होती हैं जो अज, आ, बहुत ही मोल्ड होती हैं, आप उसको फोल्ड कर सकते हो, टूटती नहीं है, वो होता है सरकंडे। उसका चश्मा बनाकर बच्चों ने जो है वो मूर्ति पर, नेताजी की मूर्ति पर लगा दिया था। तो ये कैसा था? सरकंडे का चश्मा जो हालदार साहब ने आखिरी बार नेताजी की मूर्ति पर देखा था। अब है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। थर्टी सेवन में क्या है? हालदार साहब किस सिलसिले में उस कस्बे से गुजरते थे? क्या कारण था कि वो उस कस्बे से गुजरते थे? सामान लेने के लिए, कंपनी के काम से, मूर्ति देखने के लिए या पान पान खाने के लिए? तो हर पंद्रह दिन पे वो क्या करते थे? कंपनी के काम से कस्बे में से गुजरते थे, उस कस्बे से उनको होकर जाना पड़ता था। क्वेश्चन नंबर है थर्टी एट। अब यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर है, चैप्टर इलेवन, बाल गोविंद भगत, वो शुरू हो रहा है। ठीक है, वहां के उसके क्वेश्चन आंसर देखते हैं। लेखक ने भगत जी के गायन का चरमोत्कर्ष कब देखा? अब लेखक ने जो बाल गोविंद भगत थे वो एकदम चरम स्थिति पे वो कब गा रहे थे, ऐसी कौन सी परिस्थिति घटी थी? धान की रोपाई के समय, जब धान रोप रहे थे तब, जब भगत के पुत्र की मृत्यु हुई, जब उनके भगत जी बाल गोविंद भगत के पुत्र की मृत्यु हुई तब चरमोत्कर्ष देखा। साहब के दरबार में, यानी कि कबीर के दरबार में जब वे गंगा स्नान के लिए जाते थे। तो सही कहा था, जब भगत जी की के पुत्र की मृत्यु हुई थी तब उन्होंने गायन का चरमोत्कर्ष देखा था कि उनका जितनी चरम सीमा पे वो गा सकते थे उन्होंने उस दिन गाया था। क्वेश्चन नंबर है थर्टी नाइन। थर्टी नाइन में क्या है? भगत अपने पुत्र का अधिक ध्यान क्यों रखते थे? भगत जी अपने पुत्र का ध्यान क्यों रखते थे? उनका वह एकमात्र पुत्र था, मतलब अकेला पुत्र था, इसलिए। उनका पुत्र विशेष प्रतिभा वाला था, मतलब उसके अंदर बहुत अच्छी क्वालिटीज थी और दूसरों से अलग, इसलिए। पुत्र मोह के कारण वो पुत्र को बहुत प्यार करते थे, इसलिए। वह मानसिक रूप से कमजोर था, उसे देखभाल की ज्यादा जरूरत थी। तो क्या था ना, बोधा सा बताया गया है ना चैप्टर में, तो मतलब क्या था, वो मानसिक रूप से थोड़ा कमजोर था और ऐसे लोगों को ज्यादा जरूरत पड़ती है देखभाल की, इसीलिए कारण वो बहुत अधिक ध्यान रखते थे अपने बेटे का।
क्वेश्चन नंबर है फोर्टी। फोर्टी में क्या दिया गया है? बालगोबिन भगत ने लीक से हटकर सबसे बड़ा कार्य क्या किया? लीक से हटना मतलब जो परंपराएं चल रही हैं, जो कुछ भी रीति रिवाज चल रहे हैं, उनसे हटकर भगत जी ने क्या कार्य किए थे, आपको वो उन कार्यों के बारे में बताना है। क्या कार्य थे? पुत्र वधू से अपने बेटे की चिता को मुखाग्नि देना। औरतों द्वारा मुखाग्नि नहीं दी जाती है, मगर उन्होंने ये कार्य कराया, वो भी अपनी बहू से अपने बेटे को चिता की अग्नि अग्नि दिलवाई। पुत्र वधू के भाई को बुलाकर उसका पुनर्विवाह करना। अब इतने समय पहले एक विधवा विधवाई स्त्री थी और उसका दोबारा विवाह करने के लिए बोला, ये बात थी। का और खा दोनों कथन सत्य है, केवल का कथन सत्य है। तो सही क्या है? का और खा दोनों, ये दोनों ही कार्य उन्होंने लीक से हटकर किए थे। एक तो मुखाग्नि देने का काम और दूसरा अपनी बहू के पुनर्विवाह की जो बात उसके भाई से करी थी, ये दोनों ही उन्होंने लीक से हटकर बात करी थी। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी वन। फोर्टी वन में क्या दिया है? जीवन की अंतिम सांझ में लेखक को भगत का गीत कैसा लगा? मतलब जिस रात वो उनका देहावसान हो गया बालगोबिंद भगत जी का, उस शाम को भी वो गाए थे, तो उस समय जब उन्होंने गाया था तो उनका गीत किस तरीके से प्रतीत हो रहा था, कैसा लग रहा था? जैसे वीणा का तार टूट गया हो, बहुत ही मधुर, दुखद, अलौकिक गहराइयों में ले जाने वाला। तो कैसा लग रहा था? जैसे वीणा का कोई तार टूट गया, मतलब वीणा बजाने वाली होती, अब उसमें अगर एक तार टूट जाएगा तो कैसे उसमें सही सुर नहीं लगेंगे ना, तो उसी तरीके से उस दिन शाम को बालगोबिंद भगत के गीतों में सही सुर नहीं लग रहे थे, जैसे कि वीणा का कोई तार एक टूट गया हो। क्वेश्चन नंबर 42, 42 में क्या है? गांव का सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश आषाढ़ चलते ही उल्लास में क्यों भर जाता था? मतलब आषाढ़ के महीने में चारों तरफ ही उल्लास क्यों भर जाता था, क्या कारण था? आषाढ़ वर्षा का महीना होता है, आषाढ़ में बारिश शुरू होती है, तो जाहिर सी बात है जब बारिश शुरू होती है तो किसान तो ऐसे ही खुश हो जाएंगे क्योंकि वो महीना उनके लिए सबसे अच्छा होता है। जेठ के महीने की तपिश से लोगों को छुटकारा मिल जाता है। आषाढ़ से पहले ज्येष्ठ का महीना होता है, उस टाइम में बहुत ज्यादा गर्म होती है, बहुत तपिश होती है, और बारिश आते ही क्या होता है, ठंडक, यानी कि उस तपिश से उनको छुटकारा मिल जाता है। लोग धान की रोपाई शुरू कर देते हैं, बारिश में ही धान रोपे जाते हैं, आषाढ़ के महीने में रोपाई शुरू होती है इस कारण से। तो यहाँ पर क्या होगा, ये तीनों ही कारण आषाढ़ मास में उल्लास का कारण होते हैं। तो ये उपर्युक्त तीनों ही कथन हमारे सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर है 43। 43 में क्या है? बालगोबिन भगत अपने साहब के प्रति श्रद्धा कैसे दर्शाते थे? तो यहाँ साहब से मतलब है कबीर जी के, कबीर के वो भक्त थे, कबीर के ही दोहों को गाया करते थे, उन्हीं के गीतों को गाया करते थे। तो यहाँ साहब से तात्पर्य किससे है? कबीर से। और कबीर जी के प्रति अपनी श्रद्धा वो किस तरीके से व्यक्त करते थे?
उनके गीतों को गाकर एवं उनके दिखाए रास्तों पर चलकर, उनके गीतों को गाते थे और उन्होंने जो रास्ता दिखाया था निर्गुण निराकार का, उस रास्ते पर वो चलते थे। सामाजिक आडंबरों एवं रूढ़ियों का विरोध करते थे। समाज में जितनी भी बेकार की दिखावा और रीतियां फैली थी उन सभी का वो विरोध करते थे। संसार को नश्वर तथा ईश्वर को सत्य बताते थे, मतलब संसार में जो कुछ है वो एक ना एक दिन नष्ट हो जाएगा और ईश्वर ही सत्य है, इसको मानते थे। तो उपर्युक्त सभी, तो यहाँ पर उपर्युक्त सभी कथन सत्य हैं। इन सभी से जो बालगोबिन भगत है वो अपने साहब के प्रति श्रद्धा को व्यक्त करते थे। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी फोर। फोर्टी फोर में क्या है, बालगोबिन भगत की आजीविका का क्या साधन था, कमाई का क्या कारण था जिससे उनका परिवार पलता था, पोषता था और वो खुद भी, परंतु उसका क्या आजीविका का साधन क्या था उनका? भिक्षा मांगना, भीख मांगकर वो कमाते थे। गांव वाला दी गई सहायता, मतलब गांव लोग, गांव वाले जो कुछ दे देते थे उसको वो खाते थे। कृषि था, मतलब खेती करते थे, अध्यापन कार्य करते थे। तो क्या था, वो कृषि करते थे, कृषि कार्य करते थे ना वो। कृषि में जितना अन्न उपजता था वो जाकर पहले कबीर मठ में, कबीर में दे आते थे, वहां से जो प्रसाद रूप मिलता था उसी से वो पूरे साल भर का जो है कार्य करते थे। तो वहां उनका मेन जीविकोपार्जन का साधन क्या था, कृषि। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव में है, खेत में पैदे पैदा हुए अनाज को वो पहले कहाँ ले जाते थे? खेत में जितना अनाज पैदा हुआ तो वो पहले कहाँ पर ले जाते थे? अपने घर, कबीर पंथी मठ में, मंडी में या खलियान में। तो वो कहाँ ले जाया करते थे? कबीर पंथी मठ में ले जाया करते थे, वहां पर पहले सारा दान दे दिया करते थे। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी सिक्स, भगत की दुनिया को दुनियादारी से निवृत्त किसने किया था? मतलब दुनियादारी मतलब जितना भी काम काज घर का रहता है, इधर उधर से जो मेल मिलाप, आस पड़ोस को देखना देखना, ये जो सारा कार्य करता है, इससे किसने उनको छुटकारा दिला दिया था? उन उसकी बहू ने, उनके पुत्र ने, उनके कर्मों ने, गांव वालों ने। तो उनकी बहू, जब उनके बेटे का विवाह हो गया तो बहू बहुत अच्छी थी, बहुत ही समझदार थी, तो वो उसने घर की सारी जिम्मेदारियां ले ली थी और इस तरीके से वो सभी जितने भी दुनियादारी के कार्य थे उनसे निवृत्त हो गए थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, भगत ने अपने घर नहीं जाने की जिद पर अड़ी बहू को उसके घर भेजने के लिए कौन सी दलील दी? अब क्या हुआ, उसके बेटे, उनके बेटे की मृत्यु हो गई। अब बेटे की मृत्यु मुखाग्नि दे दी हो गया। अब उसके बाद उसके भाई को बुलाया, बहू के भाई को बुलाया और कहा इसको ले जाओ और इसका दूसरा विवाह कर देना। मगर बहू जिद पे अड़ी थी कि हम नहीं जाएंगे, आपकी देखभाल कौन करेगा, बहू मान नहीं रही थी। अब उसको मनाने के लिए बालगोबिन भगत जी ने क्या दलील रखी कि बहू को जाना ही पड़ा, वो दलील क्या थी?
मैं खाना नहीं खाऊंगा, अगर तुम नहीं जाओगी तो मैं खाना नहीं खाऊंगा, अगर तुम नहीं जाओगी तो मैं समाधि ले लूंगा, अगर तुम नहीं जाओगी तो मैं यह घर छोड़ दूंगा, और अगर तुम नहीं जाओगी तो समाज क्या कहेगा। तो उन्होंने दलील क्या दी थी, अगर तुम नहीं जाओगी तो मैं ही यह घर छोड़ दूंगा, तो तुम यहाँ रहकर क्या करोगी, तुम मेरी वजह से रहना चाहती हो, अगर मैं ही यहाँ नहीं रहूंगा तो तुम रह के क्या करोगी, इसलिए तुम अपने भाई के साथ जाओ और वहां दूसरा विवाह करो। उन्होंने ये दलील दी थी। क्वेश्चन नंबर है 48। 48 में क्या है, बालगोबिन भगत किसके आदर्शों पर चलते थे? कौन थे उनके साहब जिनके आदर्शों पर चलते थे? सूरदास, तुलसीदास, कबीरदास या मीराबाई? तो थे उनके आदर्श कौन? कबीरदास जी, उनके आदर्शों पर वे चलते थे। क्वेश्चन नंबर है 49। 49 में है, कार्तिक मास आने पर बालगोबिन भगत क्या करने लगे थे? जब कार्तिक का मास आता था, यानी कि अब जब हल्की हल्की ठंड शुरू हो जाती है कार्तिक मास में, उस समय वो क्या करते थे? प्रभात फेरी शुरू करने लगते थे, मतलब सुबह की फेरियां शुरू हो जाती, गंगा स्नान करने लगते थे, भजन करने लगते थे, सत्संग करने लगते थे। तो कार्तिक मास में क्या होता था, उनकी प्रभात फेरियां शुरू हो जाती थी, मतलब सुबह सुबह वो प्रभु के गीत गाते हुए गली गली घूमा करते थे। क्वेश्चन नंबर है 50। 50 में क्या दिया है, भगत जी बेटे के मरने के बाद अपनी बहू की दूसरी शादी क्यों करवाना चाहते थे? भाई बेटा मर गया, अब वो बहू को भी अपने आप से दूर करना चाहते थे। क्या कारण था कि कह रहे थे कि जाकर दूसरी शादी कर लो, उसके सुखद भविष्य के लिए, मतलब अभी उसकी कम उम्र थी, आगे उसके लिए बहुत ज्यादा भविष्य पड़ा था, तो उसका भविष्य अच्छा रहे इसलिए उन्होंने बोला ऐसा। छुटकारा पाने के लिए कि अब अपनी बहू से छुटकारा पाए, भैया उसको लेके जाओ, मैं उसको नहीं रख सकता, इसलिए सबकी नज़र में अच्छा बनने के लिए, वो पूरे समाज में अच्छा बनना चाहते थे, इसलिए उन्होंने ऐसा किया, या इनमें से कोई नहीं। तो क्या कारण था, वो बहू के सुखद भविष्य के लिए चाहते थे कि वो दूसरी शादी कर ले, क्योंकि अभी तो वो जवान थी, आगे बहुत समय पड़ा था, तो अगर वो यहाँ बनी रहती तो शादी ना करती, इसीलिए उसको बुलाया भाई को कि ले जाओ और इसकी दूसरी शादी कर दो, इसलिए उन्होंने अपने उसके भाई के साथ उसको भेज दिया दूसरी शादी करने के। तो यहाँ पर हमने अपने Kshitij भाग 2 बुक में जो हमारे 4 अध्याय आ रहे थे उसके प्रश्नोत्तर एमसीक्यूज का एक टेस्ट पेपर हमने आपके लिए रखा, ताकि आपका एक रिवीजन हो जाए, क्विक रिवीजन, और आपके लिए थोड़ा आसानी भी रहे कि फटफट चीज़ें आपको रिवाइज हो जाए चैप्टर्स में ये ये सब हुआ था। तो इसी तरीके से हम आपका व्याकरण का भी एक टेस्ट पेपर लेके आएंगे, तो उसको भी जरूर देखिएगा ताकि आपका उससे भी एक रिवीजन व्याकरण के जितने टॉपिक्स हैं हमारा उससे हो जाएगा। तो अब अगर आप इन पार्ट को पढ़ना, इनकी समरी देखना चाहते हैं, इनके प्रश्नोत्तरों को देखना चाहते हैं, तो आप कहाँ आओगे? इसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnet brains डॉट कॉम पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आपके सामने सभी क्लासेस अवेलेबल हैं। तो ये हमारा है क्लास 10th में, हम क्लास 10th click करेंगे तो क्लास 10th में क्लिक करते ही हमारे सामने 10th में जितने सब्जेक्ट्स पढ़ाए जा रहे हैं वो सामने होंगे।
अब ये हमारा था किसमें, Kshitij भाग दो में। तो अब हमको वहां पे देखना है कहाँ हमारी Kshitij आ रही है। ये संचयन है, यहाँ देखिए Kshitij भाग दो है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारे सामने Kshitij की प्लेलिस्ट आ जाएगी, जितने चैप्टर हैं। इसमें हम क्या देखेंगे, हमारे जो भी चैप्टर आपको पढ़ना चाहते हैं उस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके अंदर जो भी टॉपिक्स हमने पढ़ाए हैं वो आएंगे, आपकी व्याख्याएं हैं, समरी है चैप्टर की, आपके ncert सॉल्यूशंस हैं, सभी कुछ आपके सामने होगा। तो जो आप पढ़ना या समझना चाहते हैं, जैसे ही आप क्लिक करेंगे उस टॉपिक पे आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो देखिए, अपने सभी डाउट्स को क्लियर कीजिए, लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.